दोस्तों आज के हमारी इस video का टॉपिक है, आपको पता है कि हम किसी भी three phase motor का कनेक्शन करते हैं तो हम दो तरीके से करते हैं, या तो हम उसको star connection में जोड़ेंगे या फिर हम उसको delta connection में जोड़ेंगे। तो दोस्तों आज इस video के अंदर मैं आपको यही डाउट क्लियर करूंगा कि हम उस मोटर का star connection कब करते हैं और कब हम उस मोटर का delta connection करते हैं। तो दोस्तों star connection और delta connection कैसे किया जाता है, काफ़ी सिंपल होता है दोस्तों। हमारी मोटर के अंदर जैसे ये छः टर्मिनल होते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, ये छः टर्मिनल है। अगर हम इधर के तीनों पॉइंट को शॉर्ट कर देते हैं, तीनों को यानी एक से जोड़ देते हैं और इधर हम दे देते हैं R Y B, R Y B मतलब तीन फेज दे दिए, तो ये हो जाता है हमारा star connection, ठीक है। और एक होता है हमारा delta connection, जिसके अंदर हम क्या करते हैं, इधर जैसे हमने वापस से आर वाई और बी दिया, ठीक है, इधर हमने आर वाई बी दिया, पर इधर हम क्या करते हैं, इधर भी हम फेज देते हैं। इधर हम फेज कैसे देते हैं, इधर हम क्या ऐसे पत्ती लगा देते हैं, इसमें ऐसे पत्ती लगा देते हैं। तो ऐसे पत्ती लगाने से क्या होता है दोस्तों, वो भी आपको समझ में आना चाहिए। तो इससे क्या होता है दोस्तों, हमारी हर वाइंडिंग के अंदर दो दो फेज जाता है। मैं पहले आपको थोड़ा समझाने की कोशिश करता हूँ, फिर मैं आपको थोड़ा इन दोनों के बीच में डिफरेंस बताऊंगा कि आखिर हमको कब star connection करना चाहिए और कब delta connection करना चाहिए। ये काफ़ी जरूरी है दोस्तों। तो दोस्तों देखो, सिंपल सी बात है, हमारी कोई भी three phase की मोटर है ना, हमारी जो भी three phase की मोटर है तो उसके अंदर हमेशा तीन वाइंडिंग होती है अंदर। जैसे आपने देखा है अंदर जो स्टेटर होता है, जो हमारे अंदर मोटर के अंदर जो स्टेटर होता है, उसके अंदर क्या होता है दोस्तों, ऐसे आर वाई बी जाता है ना, तो ये आर वाई बी जाता है तो ऐसे लपेट लपेट के लपेट लपेट के अंदर से आ जाता है, ठीक है। तो ऐसे ये लपेट के आता है, तो ये जो आर वाई है, आर वायर का जो वाइंडिंग है वो एक उसके दो वायर हो जाएंगे, क्योंकि अंदर से लपेट के आ रहा है तो दूसरा पॉइंट भी बाहर निकलेगा। तो ये हो गया ऐसे इसके दो पॉइंट, ऐसे फिर बाद में ये जो वाई है, ये वाई के भी लपेट लपेट के अंदर से आएगा और ये बाहर निकलेगा, तो ये भी हो गया। तो ऐसे क्या हर फेज़ के लिए तीन वाइंडिंग होती है, एक वाइंडिंग, दो वाइंडिंग और ये हो गई हमारी तीसरी वाइंडिंग, ठीक है, वन टू और थ्री। तो हर वाइंडिंग के अंदर दो पॉइंट होता है। आपको पता है वाइंडिंग जो होगी एक सिरा स्टार्टिंग का होगा और एक सिरा एंड का, दो पॉइंट हो जाएंगे, एक पॉइंट और दो पॉइंट। तो दोस्तों ऐसा ही होता है। अब जैसे इसका नाम हो जाएगा यू वी डब्ल्यू, ऐसा जरूरी नहीं अभी आपको यू वी डब्ल्यू समझना, सिंपल सी बात है दोस्तों। अगर हम कभी star connection करते हैं, ठीक है, अभी हम कभी star connection करते हैं तो हम क्या करते हैं, इधर के जो तीनों पॉइंट है, ये तीनों पॉइंट हर वाइंडिंग का तीनों पॉइंट को इधर शॉर्ट कर देते हैं, जैसे हमने इधर शॉर्ट करा और हम इधर दे देते हैं आर वाई बी, ठीक है, ऐसा करते हैं। पर जबकि हम जब delta connection करते हैं ना, तब delta connection के अंदर हम जैसे ही हमारी वापस से तीन वाइंडिंग बना देता हूँ, ये आपको पता चल गई वाइंडिंग कैसे होती है हमारे अंदर, तो ये तीन वाइंडिंग हो गई। अब हम क्या करते हैं delta में, हम इधर शॉर्ट नहीं करते। अब आपको पता है हम पत्ती किधर लगाते हैं, ऐसे लगाते हैं। तो ये पत्ती का मतलब क्या है ये मैं आपको समझाता हूँ। तो दोस्तों देखो, जैसे ही हमारी जो कनेक्शन प्लेट होती है ना, इसके अंदर जो हमारे, मैंने आपको जैसे बताया ये वाइंडिंग, तो ये वाइंडिंग जो स्टार्ट होती है, ये वाला सिरा यहाँ पे आ जाता है और ये जो आगे का सिरा होता है ना, ये हमको अधिकतर हमारे टर्मिनल होता है वो इधर आता है। ये अभी मैं आपको समझाऊँ क्या होता है, ठीक है। इसके बाद में ये जो सिरा होता है, ये सिरा हमारा इधर आता है और ये वाला जो सिरा है ये हमारा इधर आ जाता है। अधिकतर, अधिकतर मोटर के अंदर, अधिकतर क्या लगभग जो नई मोटर आती है उसके अंदर इसी तरीके होता है। और ये जो सिरा इधर होता है ये इधर आता है और ये जो सिरा होता है ये इधर आ जाता है। अब दोस्तों इसको समझ लीजिए क्या मैंने बताया अभी आपको। जैसे दोस्तों अब हम क्या करते हैं, अभी मैंने आपको बताया था कि मैंने इधर इसको शॉर्ट कर देते हैं delta connection में, ठीक है।
delta connection में हम इसको शॉर्ट कर देते हैं। तो दोस्तों delta connection में अब मैंने इधर आर दे दिया तो मैं इधर लिख देता हूँ, इधर मैंने आर दे दिया, इधर मैंने वाई दे दिया तो इधर मैंने वाई दे दिया, और इधर मैंने बी दे दिया, और इधर मैंने बी दे दिया, ठीक है, ऐसा ही हुआ। पर दोस्तों अब इधर के पॉइंट में मैं क्या करता हूँ, इधर मैंने शॉर्ट कराना, इसका मतलब ये दोस्तों जैसे मैंने अभी आपको बताया था, ये वाला जो सिरा है, ये हमारा, ये वाइंडिंग का जो सिरा है, ये वाइंडिंग का सिरा हमारे इधर आता है, ठीक है, ये वाइंडिंग का दूसरा सिरा जो है ये इधर आता है। तो अब इस वाइंडिंग के अंदर मेरा इधर आर फेस मिल जाता है, ठीक है। इस वाइंडिंग के अंदर ये सिरा, ये जो वाइंडिंग है जिसके अंदर मैंने आर फेस दिया इस वाले में, तो इसका जो दूसरा सिरा है ये मेरा इधर रहता है, तो इसके अंदर मैं दे देता हूँ वाई फेस। ये वाई फेस चले गया क्योंकि मैंने इधर शॉर्ट कर दिया तो इधर वाई फेस चले जाता है और इधर वाई वाले में चले जाता है बी फेस। तो दोस्तों सिंपल सी बात है, आपको इतना सोचने की जरूरत नहीं, आपको सिर्फ इतना क्लियर रखना है कि हम जब delta connection करते हैं ना तो हम हमारी हर वाइंडिंग के अंदर, हर एक वाइंडिंग के अंदर दो फेज जा रहे होते हैं। जैसे आपको दिख गया ये एक पहली वाइंडिंग है, इसके अंदर आर भी गया और वाई भी गया, इसके अंदर वाई भी गया, बी भी गया, मतलब हर वाइंडिंग के अंदर जाते हैं हमारे फोर फोर्टी वोल्टेज, ठीक है, ये गए हर वाइंडिंग के अंदर फोर फोर्टी। पर जो हमारा जो star connection होता है, इस star connection के अंदर हर वाइंडिंग के अंदर ओनली फॉर 220 वोल्टेज ही जाता है। अब दोस्तों एक चीज़ ध्यान रखिएगा, मैं आपको थोड़ा बता देता हूँ कि इसमें न्यूट्रल क्या होता है। Star connection में हमको न्यूट्रल मिलता है। तो दोस्तों ये जो पॉइंट होता है ये हमारा न्यूट्रल पॉइंट होता है। कभी आप जैसे कनेक्शन करने के बाद इधर हाथ भी लगाएंगे ना तो आपको इधर हाथ लगाओगे तो आपको करंट नहीं आएगा। आप टेस्ट लगा के देखिएगा, आपको यहाँ पे कभी करंट नहीं आता है। फिर भी दोस्तों आप प्रैक्टिकल करें तो ध्यान रखिएगा, मैं आपको सिर्फ नॉर्मल बता रहा हूँ, आपको करने की नहीं बोल रहा हूँ, पर ये हमारा स्टार पॉइंट होता है, हमारे इस पॉइंट पर हमको करंट नहीं लगता है, ये हमारा star connection होता है। और ट्रांसफार्मर में भी हमको ऐसे ही न्यूट्रल मिलता है। तो दोस्तों इस चीज़ को छोड़ते हैं, अभी हम पॉइंट पे आते हैं कि स्टार और delta में क्या अंतर है। तो दोस्तों इस पॉइंट को बताने से पहले मैं आपके लिए एक बहुत महत्वपूर्ण सूचना बताने जा रहा हूँ जो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है कि हमने एक वेबसाइट स्टार्ट करी जिसका नाम है W W W dot engineering Dost dot com. दोस्तों इस वेबसाइट पर आपको काफ़ी अच्छे हिंदी में इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल से जुड़े आर्टिकल मिलेंगे जो सारे आसान भाषा में होंगे, सारे हिंदी में होंगे। तो दोस्तों आप हमारी वेबसाइट से जुड़िए, यहाँ पे आपको परिभाषा या डेफिनेशन जो किताबों में लिखी होती है वैसे नहीं मिलेगी, यहाँ पे आपको बिल्कुल अपनी जो रेगुलर लैंग्वेज होती है उस लैंग्वेज में सारे टॉपिक मिलेंगे और आपको हर यानी एक आठवीं कक्षा का बच्चा भी जाके वहाँ पे पढ़ेगा तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो दोस्तों एक बार हमारी वेबसाइट पर जरूर जुड़िए और आपको वेबसाइट कैसी लगी प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके वहाँ पे बताइएगा। वेबसाइट का नाम है W W W dot engineering Dost dot com. इसका लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो दोस्तों बाद में आप इस वेबसाइट से जरूर जुड़िएगा। तो दोस्तों जैसा मैंने अभी आपको बताया कि star delta आप क्लियर हो गए कैसे कनेक्शन होता है, रियलिटी में क्या जाता है हमारी वाइंडिंग के अंदर। delta में हमारे टू फेज जाते हैं हर वाइंडिंग में और जबकि स्टार में हर वाइंडिंग के अंदर एक ही फेज जाता है। तो दोस्तों अब हमको स्टार और delta connection कब कब करना है, तो दोस्तों सिंपल सी बात है, अगर मेरी वाइंडिंग के अंदर हर वाइंडिंग के अंदर मेरे अगर दो फेज जा रहे हैं, ठीक है, हर वाइंडिंग के अंदर दो फेज जा रहे हैं, तो वो जो मेरी वाइंडिंग है उस वाइंडिंग से जो मैग्नेटिक फील्ड बनेगी, मैग्नेटिक फील्ड का मतलब ये होता है दोस्तों जो हमारा स्टेटर होता है, ठीक है, इस स्टेटर में इधर वाइंडिंग होती है ना, तो इसके इधर आजू बाजू जो होता है ना इधर मैग्नेट बनता है, उस मैग्नेट के कारण ही हमारा रोटर घूमता है, ठीक है। तो दोस्तों जब हमारे टू फोर फोर्टी वोल्टेज हर वाइंडिंग के अंदर जाएंगे, यानी हर वाइंडिंग के अंदर डबल फेज जाएंगे, तो हमारा जो वो मैग्नेट बनेगा ना वो मैग्नेट भी ज़्यादा बनेगा, ठीक है, सिंपल सी बात है। अब दोस्तों देखो अगर स्टार्टिंग में अगर हमारा मैग्नेट ज़्यादा बनेगा और अगर हम उस पर लोड कम कनेक्ट कराएंगे, रोटर की मदद से हम जो उस पर लोड कनेक्ट कराते हैं, जो हमारी जैसे कोई मशीन कनेक्ट करा दी या फिर हमने कोई चक्की कनेक्ट करा दी, हमने कोई पंप कनेक्ट करा दिया, अगर उस पर लोड ही नहीं है और हमारा जो मैग्नेटिक फील्ड है वो हाई बन रही है, तो वो क्या होता है दोस्तों उस समय हमारी जो मोटर की जो एफिशिएंसी होती है वो एफिशिएंसी कम हो जाती है। ये एफिशिएंसी क्या होता है दोस्तों, इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है, ये काफ़ी जरूरी टॉपिक है हमारे लिए। एफिशिएंसी क्या होता है, कैसे निकालता है, इसके ऊपर मैंने वीडियो बना रखा है, वो आपको इसी वीडियो के एंड स्क्रीन में मिल जाएगा, आप वहाँ से देख लेना। तो दोस्तों ये जो एफिशिएंसी होती है ये एफिशिएंसी गिर जाती है। तो दोस्तों कभी भी अगर हमारी मोटर, अगर हमने delta कनेक्ट करा रखी है, ठीक है, delta कनेक्ट किसी मोटर को कनेक्ट करा रखा है, जैसे मैं एग्जांपल बताऊं, जैसे मैंने कोई पाँच किलोवाट की मोटर है, ठीक है, पाँच एग्जाम्पल से आप बिल्कुल अच्छे समझ जाओगे। जैसे मेरी कोई पाँच किलोवाट की मोटर है, अगर मैंने इसको delta में कनेक्शन करा रखा है तो मेरी जो मोटर है, अगर ये मेरी मोटर पचास से सत्तर परसेंट लोड के बीच में चल रही है तो ही इसका delta connection सही है और ये मोटर अच्छी एफिशिएंसी पे चलेगी। पर अगर यही मेरी मोटर जो पाँच किलोवाट की है, ये मेरी मोटर पर अगर लोड ही नहीं है, बीस पच्चीस परसेंट ही इसका लोड है, तो ये जो मेरी मोटर है इसकी एफिशिएंसी बहुत ज़्यादा डाउन हो जाएगी और एफिशिएंसी अगर कम होगी तो इस मेरी मोटर की लाइफ भी कम हो जाएगी। तो दोस्तों अब मेरे को लोड कैसे पता चलेगा, लोड अगर पूरा है या नहीं वो कैसे पता चलेगा। तो दोस्तों देखो लोड के लिए सिंपल सा बात है, मेरी इस मोटर का मैं एम्पियर निकाल लूंगा। एम्पियर निकालने का फॉर्मूला मैंने आपको बता रखा है ऑलरेडी, पर इसी वीडियो के अंदर मैं अगर आपको शॉर्टकट बताऊं तो दोस्तों जो मेरी पाँच किलोवाट की मोटर है, पाँच किलोवाट की मोटर है, तो किलोवाट से मैंने एम्पियर निकालने का आपको शॉर्टकट तरीका पहले भी बता रखा है कि अगर मैं पाँच किलोवाट के अंदर वन पॉइंट सेवन का भाग लगा दूंगा तो मेरा शॉर्टकट में एम्पियर आ जाएगा। पर दोस्तों ये जो वन पॉइंट सेवन है ये ट्रिक तभी काम आती है जब हमारा वोल्टेज हम चार सौ पंद्रह दे रहे हैं और three phase दे रहे हैं। तो इस बात का ध्यान रखिएगा, कभी भी ऐसे शॉर्टकट ट्रिक लगाए तो आप इसका वीडियो देखिएगा शॉर्टकट ट्रिक कैसा आया, ठीक है। पाँच किलोवाट इंटू वन पॉइंट सेवन करता हूँ, पाँच इंटू वन पॉइंट सेवन, तो दोस्तों पाँच इंटू वन पॉइंट सेवन करने पे आया मेरा एट पॉइंट फाइव एम्पियर। तो दोस्तों मतलब मेरी मोटर का जो फुल लोड करंट है, पाँच किलोवाट की जो मोटर होती है उसका जो फुल लोड करंट आता है वो आता है एट पॉइंट फाइव एम्पियर, ठीक है। पर दोस्तों जैसा मैंने अभी आपको बताया, अगर यही मेरी मोटर जो पाँच किलोवाट की मोटर है ये फुल लोड करंट में चल ही नहीं रही, यानी फुल लोड करंट का मतलब आठ एम्पियर है तो आठ एम्पियर से पाँच सात एम्पियर पे भी नहीं चल रही, इतना तो जाना नहीं चाहिए, फुल लोड करंट है इससे ज़्यादा नहीं जाना चाहिए, ठीक है। तो अगर इस पर जा ही नहीं रही, इससे काफ़ी कम है, तो मैंने आपको जैसे बताया था बीस से पच्चीस परसेंट लोड पर ही है, तो बीस से पच्चीस परसेंट मैं इसका निकाल लेता हूँ, ठीक है। अगर बीस से पच्चीस लोड पर है तो मेरे को क्या करना है, मेरे को डायरेक्ट मोटर को star में कनेक्शन कर देना है ताकि मेरी मोटर की एफिशिएंसी अच्छी रहे। तो इसका बीस से पच्चीस परसेंट कैसे निकलेगा, काफी सिंपल है, बीस भाजक सौ, क्योंकि बीस परसेंट निकालना है तो बीस भाजक सौ और बाद में मल्टीप्लाई कर दूंगा मैं एट पॉइंट फाइव। अगर मेरे को यहाँ पे पच्चीस परसेंट निकालना हो तो पच्चीस भाजक सौ कर देता और मल्टीप्लाई बाय एट पॉइंट फाइव कर देता, ऐसे ही निकलता है परसेंटेज। तो बीस भाजक सौ और ये आ जाएगा मेरा, इसको मल्टीप्लाई कर दूंगा मैं एट पॉइंट फाइव से, एट पॉइंट फाइव से। तो दोस्तों अगर मेरी मोटर पाँच किलोवाट की मोटर, अगर मेरी मोटर पे मेरा लोड ही नहीं है और वो वन पॉइंट सेवन एम्पियर या फिर टू एम्पियर के बीच में ले रही है, तो हमको डायरेक्ट इस मोटर को delta connection से हटा के star connection में जोड़ देना है। दोस्तों इस बात का ध्यान रखिएगा, अगर हम मेरी मोटर को अगर मैं star में कनेक्ट कर रहा हूं तो उस समय इस चीज़ का बिल्कुल ध्यान रखिएगा कि जो मेरी रिले है उस रिले को भी मैं दो एम्पियर पे या फिर जो भी एम्पियर आ रहा है उस एम्पियर के हिसाब से सेट कर दूंगा। अगर मैंने उस समय मेरी ओवरलोड रिले को delta के हिसाब से जोड़ रखा है तो हमारी जो मोटर है वो मोटर अगर कभी ज़्यादा लोड आ गया तो हमारी मोटर जल सकती है। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा इस वीडियो को लाइक करके जरूर बताना। दोस्तों अगर आप engineering से जुड़ी नॉलेज और लेना चाहते हैं तो हमारी वेबसाइट W W W dot engineering Dost dot com से जरूर जुड़िए। यहाँ पे मैंने ऑलरेडी काफी अच्छे आर्टिकल लिख रखे हैं जो मोटर के ऊपर है, Starter के ऊपर है, हमारे सोलर पैनल के ऊपर है, आप जाके जुड़िए, आपको काफी अच्छे आर्टिकल मिलेंगे। तो दोस्तों आपको यह वीडियो कैसा लगा इस वीडियो को लाइक करके जरूर बताना। अगर आपका कोई भी सवाल इस वीडियो के प्रति या फिर इलेक्ट्रिकल से जुड़ा है तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। इलेक्ट्रिकल की वीडियोस अगर आप हिंदी में देखना पसंद करते हैं आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।